नमस्कार, मेरा नाम है साजिब और आप देखना शुरू कर चुके हैं next9political byte। और अब देखिए, एक बार रामचरितमानस के मुद्दे पर जो है लगातार सियासत उत्तर प्रदेश में गरमाती हुई नजर आ रही है। 2024 का लोकसभा चुनाव एक तरफ है, एक तरफ संसद का सत्र जो है वो पूरा पूरी तरीके से हंगामेदार रह रहा है, तो वहीं उत्तर प्रदेश में रामचरितमानस को लेकर के राजनीति गरमाई हुई है। आपको बता दें कि Keshav Prasad Maurya ने यहां पर बड़ा बयान दिया है। Keshav Prasad Maurya ने बयान देते हुए कहा कि समाजवादी पार्टी जो है जानबूझ करके जो है इसको भुनाने का प्रयास कर रही है और धर्म को आहत करना ये समाजवादी पार्टी की जो है पुरानी रणनीति है। Keshav Prasad Maurya ने जो बयान दिया है, देखिए उसमें कई बातें ऐसी है जो गौर करने वाली है, क्योंकि Keshav Prasad Maurya ने भी यहाँ पर जाति जनगणना का समर्थन कर दिया है। जातीय जनगणना का उनका समर्थन करना यानी साफ सीधे तौर पर जो है ओबीसीओ को जिस तरीके से टारगेट करने का प्रयास किया जा रहा है, अपने तरफ साधने का प्रयास जो अखिलेश यादव कर रहे हैं वो केपी मौर्य भी करते हुए नजर आ रहे हैं। और 2024 आने से पहले हमने आपको एक बात बोली थी कि 2024 में एक बगावत उत्तर प्रदेश में हो सकती है और वो बगावत शायद Keshav Prasad Maurya ही कर सकते हैं। उसके पीछे भी कई तथ्य और कई कारण हैं, लेकिन अब जो Keshav Prasad Maurya के 2024 करीब आते आते जिस तरीके से बयान तेज हो रहे हैं उसको लेकर के लगातार चर्चा का विषय बन गया है। जो जातीय जनगणना की बात अखिलेश यादव कर रहे थे, वही जातीय जनगणना की बात अब Keshav Prasad Maurya भी करते हुए नजर आ रहे हैं। भाजपा के कई ऐसे ओबीसी नेता है जो यहां पर जातीय जनगणना की बात कहते हुए नजर आ रहे हैं। संजय निषाद हैं भाजपा के, वो जातीय जनगणना की बात कहते हुए नजर आ रहे हैं। तो इससे राजनीति साफ हो रही है कहीं ना कहीं। ओबीसी के जो नेता है, ओबीसी नेता जितने भी है, पिछड़ों के नेता जितने भी है, वो कहीं ना कहीं अपनी आवाज और अधिकार जो है उसके लिए अब खुल करके अपनी आवाजों को बुलंद कर रहे हैं। और यही Keshav Prasad Maurya ने जो बयान दिया इसको लेकर के चर्चाएं ये तेज है, क्योंकि अखिलेश यादव ने 100 विधायक के साथ ऑफर किया था उन्हें, और अब अखिलेश यादव की दही में सही मिलाना Keshav Prasad Maurya जब कर रहे हैं तो 2024 को लेकर के चर्चाएं भी तेज हो गई। कमेंट में अपनी राय अवश्य बताइएगा। तब तक के लिए बने रहे और देखते रहे next9political byte।